हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका the study with ASK में। दोस्तों, वर्ल्ड मैपिंग की क्लास में आज हमारा टॉपिक मंगोलिया पर है। मंगोलिया जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, यह चीन के उत्तर में है। चीन के उत्तर में आपको यह एक लैंडलॉक कंट्री मंगोलिया दिखाई दे रहा होगा। अगर आप रूस के हिसाब से देखेंगे तो यह रूस के दक्षिण दिशा में है। तो मंगोलिया पूर्व एशिया और मध्य एशिया में एक भूमि से घिरा हुआ लैंडलॉक कंट्री है। इसकी सीमा उत्तर की तरफ रूस के साथ मिलती है और इसकी सीमा दक्षिण, पूर्व और पश्चिम में इसकी सीमा चीन के साथ मिलती है। अगर आप इसके पश्चिम में देखेंगे तो इसका एक देश कजाकिस्तान दिखाई दे रहा होगा। कजाकिस्तान जो है यह मध्य एशिया का देश है, लेकिन आपको इसमें दिख रहा होगा कि कजाकिस्तान की सीमा इससे मिल रही है, लेकिन कजाकिस्तान की सीमा जो है वह इससे नहीं मिलती है। मंगोलिया की जो सीमा है वह कजाकिस्तान से नहीं लगती है। अभी आप बड़े मैप में देखेंगे तो वहाँ पर आपको इसकी क्लियरिटी नज़र आएगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर आपको यह छोटा सा यहाँ पर दिख रहा होगा, यहाँ पर भी चीन है, यहाँ पर रूस और चीन की सीमा मिलती है। हम दूसरे मैप में आपको दिखाते हैं तो इसमें आपको अच्छे से क्लियरिटी आ जाएगी। अब इस मैप में आप देखेंगे तो यहाँ पर यह चीन का और रूस का भाग आपको यहाँ पर दिखाई देगा। देखिए मंगोलिया और कजाकिस्तान देखेंगे तो यहाँ जो इतना छोटा सा हिस्सा है, यह लगभग 38 किलोमीटर का हिस्सा है। यह रूस और चीन की सीमा बनाता है, ना कि मंगोलिया और कजाकिस्तान की। तो जैसे परीक्षा में प्रश्न बनता है कि कजाकिस्तान की सीमा मंगोलिया से लगती है कि नहीं लगती है, तो कजाकिस्तान की सीमा जो है यह मंगोलिया से नहीं लगती है, क्योंकि इसके जो बीच में है वह चीन और रसिया का बॉर्डर शेयर होता है। जैसे कि हमने बताया, यह चीन से तीनों तरफ से घिरा हुआ है और एक तरफ से रूस से घिरा हुआ है। यह जो है रूस और चीन के बीच में बफर स्टेट का काम करता है। बफर स्टेट के बारे में हम आपसे बात करेंगे आगे। यह विश्व में दूसरे नंबर का सबसे बड़ा स्थलबद्ध देश है। अगर हम विश्व में सबसे बड़ा स्थलबद्ध देखेंगे तो वह कजाकिस्तान है और दूसरा सबसे बड़ा स्थलबद्ध देश है वह मंगोलिया है। अब हम मंगोलिया के बारे में जानकारियां आपको देना शुरू करते हैं। जैसे कि आप मंगोलिया को इस मैप में देख रहे हैं, मंगोलिया जो है यह भूमि से घिरा हुआ लैंडलॉक कंट्री आपको यहाँ पर दिख रहा है। इसका जो सबसे बड़ा शहर है वह इसकी राजधानी उलान बटोर है। यहाँ पर हम मंगोलिया के मैप में चलते हैं तो यहाँ पर आपको दिखेगा। अब यहाँ पर आप फिजिकल मैप में देखिए, यहाँ पर यह उलान बटोर जो है यह मंगोलिया देश की राजधानी है और यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी है। यहाँ देश की लगभग 38% जनसंख्या निवास करती है। इसकी 38% जनसंख्या जो है यह इसकी राजधानी में ही निवास करती है।
मंगोलिया में संसदीय गणतंत्र रूपी सरकार है। अगर हम यहाँ की राजभाषा की बात करें तो यहाँ पर जो राजभाषा है वह मंगोलियाई राजभाषा बोली जाती है। मंगोलिया में राजभाषा जो है वह मंगोलियाई राजभाषा है और यहाँ के जो निवासी है वो भी मंगोलियाई ही कहलाते हैं। जैसे कि यहाँ के सरकार के बारे में बताया, यहाँ की सरकार जो है वह संसदीय गणतंत्र रूपी सरकार है। अगर हम मंगोलिया राज्य के गठन की बात करें तो मंगोल साम्राज्य का गठन जो है वह 1206 में हुआ था। आपको हमने चंगेज खान के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारियाँ पिछले क्लासों में दी हैं। आज के क्लास में हम और भी जानकारियाँ देंगे। अगर हम इसके स्वतंत्रता की घोषणा देखें तो 1911 में जो है मंगोलिया क्विंग साम्राज्य से स्वतंत्र हुआ था। तो 1911 में यह पूर्ण रूप से स्वतंत्र हुआ और इस समय यहाँ पर किस राजवंश का शासन था? तो क्विंग साम्राज्य का यहाँ पर शासन था। तो क्विंग साम्राज्य से यह 1911 में स्वतंत्र हुआ। अगर आप यहाँ की मुद्रा की बात करें तो यहाँ की जो मुद्रा है वह तोगोर्ग के नाम से जानी जाती है। तो यहाँ की जो मुद्रा है वह तोगोर्ग मुद्रा यहाँ पर जानी जाती है। अगर हम मंगोलिया के इतिहास के बारे में बात करें, जैसे कि आप मंगोलिया के यहाँ पर कई प्रांत देख रहे हैं। मंगोलिया का इतिहास जो है, जिस तरीके से आज इसे मंगोलिया कहा जाता है, कभी यहाँ पर विभिन्न प्रकार के घुमंतु साम्राज्य के द्वारा यह शासित किया गया था। इन साम्राज्यों में सियोंगु, सियानबेई, गोर्तुकु, रोउरन और अन्य भी साम्राज्य इसमें शामिल हैं। यहाँ पर 1206 में सबसे पहले आप जानते हैं चंगेज खान। चंगेज खान के बारे में हमने आपको कई बार बताया है। चंगेज खान द्वारा यहाँ पर मंगोल साम्राज्य की स्थापना की गई थी। चंगेज खान ने यहाँ पर एक साम्राज्य स्थापित किया जिसको मंगोल साम्राज्य के नाम से जाना गया। लेकिन युआन राजवंश के पतन के बाद से मंगोल अपने पुराने रहन सहन पर लौट आया। सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में मंगोलिया, जो कि तिब्बती बौद्ध धर्म के प्रभाव में आया था, सत्रहवीं सदी के अंत में मंगोलिया के अधिकांश क्षेत्र में क्विंग राजवंश ने शासन को अधीन कर लिया और आगे चल करके 1911 में जब किंग राजवंश के पतन के दौरान मंगोलिया को स्वतंत्रता मिली, लेकिन 1921 तक स्वतंत्रता को स्थापित करने और 1945 तक अंतर्राष्ट्रीय मान्यता हासिल करने के लिए इसको संघर्ष करना पड़ा। तो 1945 तक इसको अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त करने के लिए काफ़ी संघर्ष करना पड़ा।
इसके नतीजे यह हुआ कि देश मजबूत रूस और सोवियत के प्रभाव में आ गया। 1924 में मंगोलियाई जो जनवादी गणराज्य की घोषणा की गई, उसमें राजनीतिक रूप से मंगोलिया उस समय के सोवियत राजनीति का अनुपालन करने लगा और आगे चल करके उन्नीस सौ नवासी में लोकतांत्रिक क्रांति देखने को मिली, जिसकी वजह से बहुदलीय व्यवस्था स्थापित हुई और उन्नीस सौ बानवे में नया संविधान यहाँ का बना और देश जो है बाजार अर्थव्यवस्था की ओर अग्रसर हो गया। तो यहाँ पर उन्नीस सौ बानवे में संविधान बना और आगे चल कर के यह देश बाजार अर्थव्यवस्था की ओर आगे बढ़ा। अगर हम मंगोलिया की संस्कृति के बारे में बात करें तो मंगोलिया की जो संस्कृति है वह छिगिस खान, छिगिस खान के मतलब आप जानते हैं चंगेज खान। इसे भारत में चंगेज खान के नाम से जाना जाता है, लेकिन यहाँ पर इसको छिगिस खान के नाम से जाना जाता है। लेकिन हम यहाँ पर भारत के परिप्रेक्ष्य में देख रहे हैं तो हम इसको चंगेज खान ही पढ़ेंगे। मंगोल जातियों को संगठित करके एक बहुत बड़े साम्राज्य की नींव चंगेज खान ने डाली थी। यह साम्राज्य चीन, रूस, पूर्वी यूरोप तथा मध्य एशिया तक फैला हुआ था। इतिहासकारों ने मंगोल की कोसमन का जो मत का अनुयायी था, उसने मंगोल इतिहास में लिखा है कि छठी शताब्दी में भारत से दो आचार्य नरो नरेंद्र यश तथा शाक्य वंश मंगोलिया आए थे। उन्होंने अपने साथ बौद्ध सूत्र ग्रंथ तथा और मूर्तियां लेकर के यहाँ पर मंगोल में आए थे। छठी शताब्दी में ही बौद्ध मत का प्रचार यहाँ पर प्रारंभ हो गया और यहाँ पर निरंतर यह प्रयास चलता रहा। भारत से धर्माचार्य यहाँ आते जाते रहे और मंगोल जो है धर्मपरायण जिज्ञासु तीर्थ यात्रा करने, संस्कृति का अध्ययन करने तथा धर्म का गूढ़ ज्ञान प्राप्त करने के लिए भारत आते गए। सत्रहवीं शताब्दी तक यह क्रम चलता रहा, लेकिन मंगोलवासी अपने को भगवान बुद्ध के प्रिय शिष्य मौदुल्लायन की संतान मानते हैं। मूल रूप से जो मंगोल देश था वह अब तीन भागों में बटा हुआ है। मंगोलिया का एक भाग चीन के अधीन है, जिसको आप इनर मंगोलिया कहते हैं। तो हमने बताया तो जिसको इनर मंगोलिया कहते हैं। मुख्य भाग जो अब स्वतंत्र है उसको बाह्य मंगोलिया कहते हैं। कुछ भाग रूस के अधीन में है। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ भाग यहाँ पर रूस के भी अधीन में है, जिसे साइबेरिया प्रदेश का भाग बना दिया गया है। इसे बुयार्त गणराज्य कहा जाता है। अगर हम मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर को देखें तो जिसका शब्द का अर्थ होता है, जो उलान बटोर है इसका अर्थ होता है लाल बहादुर। मंगोलिया का जो राष्ट्रध्वज है उस पर स्वयंभू यानी कि स्वयंभू उच्चारण जो है वह कहलाता है। स्वयंभू संस्कृत का शब्द है। बहुत से मंगोल लोग संस्कृत नाम रखते हैं। वहाँ पर भारतीय पंचांग तथा आयुर्वेद का भी प्रचलन है।
अगर आप यहाँ पर देखेंगे, जैसे कि मंगोलिया के एक भूतपूर्व राष्ट्रपति का नाम भी सुम्भू था। मंगोल देश का जो वैज्ञानिक सर्वप्रथम अंतरिक्ष में गया था, उसका भी नाम गोरछ गोरछता था। कुछ के नाम कीर्ति, कुशली, कुमुद, कुबेर, सुमेर, जय जिमित्र आदि के नाम पर रखे गए हैं। महिलाओं के नाम में इंद्री, रत्ना, अमृता आदि नामों से संबोधित किए जाते हैं। चीन में मंगोल वंश के प्रथम सम्राट जो कुबलई खान हुआ था, उसने तिब्बत से महायान बौद्ध मत के प्रथम आचार्य फाक्सपा, जो कि आर्य थे, उनको पीकिंग में बुला करके उनसे दीक्षा ग्रहण की थी। आचार्य फाक्सपा को राजगुरु की पदवी दी गई। उन्होंने चीन में बिहार बनवाए। चीन के बुआई शान नामक पर्वत पर मंजूश्री देवी का विशाल मंदिर भी बनवाया। आगे से बहुमूल्य भेंटें सम्राट को प्राप्त प्राप्त हुई, जिनका कुछ भाग बोध गया और महाबोधि भेजा गया। कुबले खान ने चीन की विश्वविख्यात महाभित्ति के पश्चिमी द्वार पर जो है वह अपना कुछ मंत्र लिखवाया। अगर हम मंगोलिया के और भी बारे में बात करें तो मंगोलिया में सैकड़ों छोटे बड़े विहार हैं। यहाँ पर आप मंगोलिया को विश्व मानचित्र में देख रहे होंगे। यहाँ स्थान स्थान पर स्वास्तिक के चिन्ह स्वाभामाय शोभायमान रूप में मिलते हैं और धार्मिक, भारतीय धार्मिक चिन्ह विद्यमान है, जिन्हें अष्टमंगल, शंख, कलश और श्रीवत्स कहा जाता है। मंगोलिया में और भी कई छोटे बड़े विहार हैं। प्रत्येक विहार में अनेक लामा निवास रहते हैं। अध्ययन, अध्यापन व धर्म प्रचार का कार्य करते हैं और यहाँ पर कई बहुत प्रांगण, कई भवन भी हैं। प्रथम कोष्ठ पूजा भवन भी यहाँ पर है। अगर हम मंगोलिया में बौद्ध धर्म की बात करें तो मंगोलिया में बौद्ध धर्म काफ़ी प्रसिद्ध है। मंगोलिया में बौद्ध धर्म बहुसंख्यक के रूप में है। मंगोलिया में जिस बौद्ध धर्म का पालन होता है वह जो है तिब्बत के बौद्ध मत से काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता है। मंगोलिया की जनसंख्या में अट्ठानवे प्रतिशत जो है वह बौद्ध मत को मानने वाले हैं। यहाँ पर अट्ठानवे प्रतिशत की जनसंख्या जो है वह बौद्ध धर्म को मानने वाली है। अगर हम मंगोल साम्राज्य की बात करें तो मंग, मंगोलिया में जो है मंगोल साम्राज्य तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दियों के दौरान एक विशाल साम्राज्य था। इस साम्राज्य का आरंभ जो है चंगेज खान के द्वारा किया गया था। मंगोलिया के घुमंतु जनजातियों के एकीकरण से यह जो है मंगोल साम्राज्य बना था। मध्य एशिया में शुरू और यह राज्य अंततः पूर्व में यूरोप से लेकर के पश्चिम में जापान के सागर तक और उत्तर में साइबेरिया से लेकर दक्षिण में आप भारतीय उपमहाद्वीप तक यह फैला हुआ था।
आमतौर पर इसे दुनिया के इतिहास में सबसे बड़ा सन्निहित साम्राज्य माना जाता है। अपने शीर्ष पर यह लगभग सत्तानवे सौ किलोमीटर तक फैला था। अगर यह इस समय अगर पृथ्वी के कुल भूभाग का कुल क्षेत्रफल देखेंगे तो 22 प्रतिशत हिस्से पर इसका कब्जा था और इसकी आबादी लगभग 100 करोड़ के आसपास थी। मंगोल शासक पहले बौद्ध थे, लेकिन बाद में धीरे धीरे तुर्कों के संपर्क में आकर के इन्होंने इस्लाम धर्म को अपना लिया। अगर हम प्रमुख मंगोल शासक की बात करें तो आपको प्रमुख मंगोल शासक में चंगेज खान मिलेगा। खान मूलतः इनका मंगोलियाई उपाधि थी, जिसका शाब्दिक अर्थ नायक, नेता, शासक, राजा या मुखिया से लगाया जाता है। प्रमुख मंगोल शासक में चंगेज खान हुआ। चंगेज खान का जो साम्राज्य था वह 1206 से 1227 तक था। उसके बाद इसका बड़ा बेटा, चंगेज का बड़ा बेटा ओगताई खान आया, जो बारह से लेकर के 1241 तक शासन में रहा। उसके बाद गोयुक खान आया, मोंगके खान और कुबलई खान आया। कुबलई खान 1260 से बारह तक रहा। और मंगोल साम्राज्य का प्रभाव जो है, यह अब्बासी खिलाफत का अंत अंत किया। मंगोलों ने अनेकों राजवंशों को अंत किया और शक्ति के नए केंद्र स्थापित किए। इस प्रकार मंगोल साम्राज्य को पूर्व आधुनिक से आधुनिक युग में ले जाने वाले उत्प्रेरक की तरह समझा जा सकता है। उस्मानी साम्राज्य और मुगल साम्राज्य को मंगोल साम्राज्य की शाखा के रूप में माना जाता है। मंगोल भाषा के बारे में अगर आप जानें तो मंगोल भाषा जो है यह अल्ताइक भाषा कुल की तथा योगात्मक बनावट की भाषा है। यह मुख्यतः अंतंत्र मंगोल, भीतरी मंगोल के स्वतंत्र प्रदेश जो बुरियाड है, मंगोल राज्य में बोली जाती है। इन क्षेत्रों के अतिरिक्त जो है, इनके बोलने वाले मंचूरिया, चीन के कुछ क्षेत्र और तिब्बत तथा अफ़गानिस्तान आदि में भी पाए जाते हैं। अनुमान है कि इन सब क्षेत्रों में मंगोल भाषा बोलने वालों की संख्या कोई लगभग 40 लाख के करीब होगी। इन विशाल क्षेत्रों में रहने वाले मंगोल जात के सब लोगों के द्वारा स्वीकृत कोई एक आदर्श भाषा नहीं है, परंतु जो तथाकथित मंगोलिया हैं उनके अंदर जनतंत्र मंगोल की हल्का बोली धीरे धीरे आदर्श भाषा का पद ग्रहण कर रही है। अगर आप भारत और मंगोलिया के बीच में संबंध देखेंगे तो भारत और मंगोलिया के बीच में संबंध जो है काफ़ी पुराना है। फिलहाल अगर हम आपसी बात करेंगे तो आपसी सहयोग राजनयिक यात्राओं, सॉफ्ट लोन के प्रावधान और वित्तीय सहायता और IT क्षेत्र में सहयोग तक अभी तक सीमित है। भारत ने 1955 में ही राजनयिक संबंध स्थापित किए थे मंगोलिया के साथ।
मंगोलिया के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने के लिए सोवियत संघ के बाहर भारत पहला देश था। तब से दोनों देशों के बीच में 1973, उन्नीस सौ चौरानवे, 2001 और 2004 में आपसी मित्रता और सहयोग की संधियों पर हस्ताक्षर हुए। मंगोलिया संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में भारत की उम्मीदवारी को अपना समर्थन व्यक्त करता है, जबकि भारत ने गुटनिरपेक्ष आंदोलन के पूर्ण सदस्य के रूप में मंगोलिया को शामिल करने का समर्थन किया है। अगर हम 2010 के गैलप पोल के अनुसार देखेंगे तो 26 परसेंट जो मंगोलियाई हैं वह भारतीय नेतृत्व को स्वीकार करते हैं, जिसमें 9 प्रतिशत निराशाजनक और छाछठ परसेंट अनिश्चित है। दिसंबर 2016 में अगर हम देखें तो मंगोलिया ने चीन की सीमा के अवरुद्ध होने के बाद भी भारत से वित्तीय मदद मांगी। अप्रैल 2018 में भारतीय विदेश मंत्री जो कि सुषमा स्वराज हुआ करती थी, उन्होंने मंगोलिया की ऐतिहासिक यात्रा के बाद भारत और मंगोलिया के द्विपक्षीय व्यापार को बढ़ावा देने के लिए एक हवाई गलियारा स्थापित करने का निर्णय लिया। यह भी उम्मीद है कि मंगोलिया की पहली तेल रिफाइनरी का निर्माण भी भारत से तकनीकी और वित्तीय सहायता के साथ शुरू होगा। अगर हम भारत के और मंगोलिया के ऐतिहासिक संबंध की बात करें तो इनके बीच में ऐतिहासिक संबंध जो है वह सत्ताईस सौ वर्ष पूर्व तक का है। दिल्ली सल्तनत और मुगल साम्राज्य के शासक मूल रूप से मंगोल ही थे, जिन्होंने इस्लाम धर्म अपनाया था। असल में मुगल शब्द का अर्थ जो है वह फारसी में मंगोल ही होता है। अगर सांस्कृतिक आदान प्रदान के बारे में बात करें तो प्रारंभिक ईसा पूर्व युग के दौरान भी भारतीय भिक्षुओं ने बौद्ध धर्म को मंगोलिया में फैलाया था। नतीजतन आज भी बौद्ध जो है मंगोलिया में एकल सबसे बड़ा धार्मिक संप्रदाय बनता है। अगर हम भारत का आधुनिक काल में देखेंगे तो भारत और मंगोलिया के आधुनिक काल के संबंध में देखेंगे तो 1955 में भारत मंगोलिया के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने वाला सोवियत गुट के बाहर का पहला देश बना था। तब से दोनों देशों के बीच कई राजनीतिक दौरे हुए। भारत ने ताइवान और चीन के विरोध के बावजूद भी संयुक्त राष्ट्र की सदस्यता के लिए मंगोलिया की उम्मीदवारी को जो है प्रायोजित किया। बदले में मंगोलिया ने भी भारतीय सैनिकों द्वारा बांग्लादेश की मुक्ति के बाद बांग्लादेश को स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता देने वाले पहले कुछ देशों में से भी शामिल था। 1973 की अगर संयुक्त घोषणा देखेंगे तो उनमें मंगोलियाई प्रधानमंत्री युमजागिन टेडेनबल जो थे, उनकी भारत यात्रा के दौरान भारत मंगोलियाई संयुक्त घोषणा पर भी हस्ताक्षर किया गया। मैत्रीपूर्ण संबंध और अगर हम सहयोग की संधि देखेंगे तो भारत और मंगोलिया के बीच में ये जो संधि है काफ़ी महत्वपूर्ण है।
तो उन्नीस सौ चौरानवे जो कि तत्कालीन मंगोलियाई राष्ट्रपति थे पुंसल मागिन, उन्होंने भारत यात्रा के दौरान मैत्रीपूर्ण संबंध और सहयोग की एक संधि पर हस्ताक्षर किया। संधि के प्रावधानों के अनुसार भारत और मंगोलिया ने व्यापार, अर्थव्यवस्था, विज्ञान, स्वास्थ्य, कृषि, संस्कृति, शिक्षा, संचार और पर्यटन में भी सहयोग विकसित करने का संकल्प लिया। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय अपराधों और आतंकवाद को रोकने के लिए सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए मिलकर काम करने का भी संकल्प लिया। अगर वर्तमान में देखेंगे तो वर्तमान में जो है मंगोलियाई जो राष्ट्रपति थे नासागिन बागबांडी, उन्होंने भारत का दौरा किया। इस यात्रा के दौरान एक संयुक्त घोषणा पत्र जारी किया गया, जिसमें सूचना प्रौद्योगिकी, निवेश संवर्धन और संरक्षण के क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए इन्होंने एक पत्र पर हस्ताक्षर किया। मंगोलिया ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बनने के लिए भारत की उम्मीदवारी का भी समर्थन किया। साथ ही मंगोलिया ने पाकिस्तान के साथ भारत के शांति प्रयासों का भी समर्थन किया। मंगोलियाई प्रधानमंत्री ने 2004 में भी भारत का दौरा किया। इस यात्रा के दौरान पशु स्वास्थ्य और डेयरी, अंतरिक्ष विज्ञान और जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भी आपसी सहयोग को बढ़ावा देने के लिए तीन समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए थे। भारत मंगोलियाई संबंध तब से बढ़ रहे हैं जब से मंगोलियाई राष्ट्रपति एन खैबार की भारत यात्रा के दौरान संबंधों को साझेदारी के नए स्तर पर ले जाने का जो है संकल्प लिया गया था। अगर आप देखेंगे तो भारत के प्रधानमंत्री जो मोदी हैं, इन्होंने 2014 में मंगोलिया की यात्रा की थी, जहां उन्होंने वहां की संसद को भी संबोधित किया था। उन्होंने उलान बटोर, जो कि मंगोलिया की राजधानी है, उसमें राष्ट्रीय कैंसर सेंटर को जो कि भाभा एट्रॉन उपकरण भी सौंप दिया था। इसके अलावा मई 2015 में प्रधानमंत्री मोदी की यात्रा के दौरान इंफ्रास्ट्रक्चर विकास के लिए कई अन्य क्षेत्रों में मंगोलिया के लिए एक बिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट का विस्तार भी किया गया। मंगोलिया में जो है यह बॉलीवुड की फिल्में काफ़ी लोकप्रिय हैं। वहाँ पर अमिताभ बच्चन, माधुरी दीक्षित, अक्षय कुमार और विद्या बालन जैसे भारतीय अभिनेताओं के पोस्टर आपको स्थानीय बाजार में देखने को मिल जाते हैं। तो आपने मंगोलिया के बारे में जो भी जानकारियाँ थी परीक्षा के दृष्टि से वो सब देख ली। बाकी आगे के क्लास में हम आपको आगे अलग जानकारी देंगे। तो आज के जानकारी में हम इतना ही रखते हैं। पिछले क्लास में हमने आपको ताइवान के बारे में पढ़ाया था। अगले क्लास में हम आपको कोरिया के बारे में जानकारी देंगे। कोरिया में हम आपको उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बारे में बताएंगे। उसके बाद हम जापान पर बात करेंगे। तो आज के क्लास में इतना ही रखते हैं। आज के लिए धन्यवाद। अगले क्लास में बने रहिएगा। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाइए। धन्यवाद।